नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका हमारे online YouTube platform crazy GK trick पर। मैं हूं दिनेश साहू और आज का वीडियो लेक्चर काफी महत्वपूर्ण होने वाला है क्योंकि आज के वीडियो लेक्चर में हम विश्व के जितने भी प्रमुख ग्रासलैंड्स हैं या फिर घास के मैदान हैं, इनको हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। इससे पहले भी इस संबंध में लेक्चर हमने डिस्कस कर रखा है। आप geography by Dinesh Sahu sir वाली प्लेलिस्ट में दी जाएंगे तो वहां पर आपको ये टॉपिक डिटेल में मिल जाएगा। ठीक है, बहुत ही डेप्थ में हमने बहुत अच्छे से पढ़ रखा है, लेकिन आज के वीडियो में हम रिवीजन के हिसाब से इसको डिस्कस करेंगे क्योंकि आपके जो भी अपकमिंग रेलवे और एसएससी के एग्जाम्स हैं यहाँ पर काफी क्वेश्चन यहाँ से देखने को मिले। ठीक है, तो रिवीजन के तौर पर हम इसको डिस्कस करेंगे। यदि आपको डिटेल में पढ़ना है तो ऑलरेडी आप इसको पढ़ सकते हैं। ठीक है, चलिए टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले थोड़ा सा मैं आपको अपडेट देना चाहूंगा। यदि आप हमारे साथ जुड़ करके किसी भी एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं तो प्ले स्टोर से आप हमारी रूट एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं और यहाँ पर आपको डिफरेंट फाउंडेशन कोर्सेज देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ पर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर सकते हैं, कोई भी इंडिविजुअल सब्जेक्ट आप पढ़ सकते हैं। मुझसे डिटेल में Geography पढ़ना चाहते हैं तो रूट एप्लीकेशन पर आपको मेरे बहुत सारे बैचेस मिल जाते हैं, फाउंडेशन कोर्सेज मिल जाते हैं, लाइव कोर्सेज मिल जाते हैं। तो लाइव भी आप मेरे साथ जुड़ करके पढ़ सकते हैं और जो रिकॉर्डेड कोर्सेज हैं वो भी अवेल कर सकते हैं। ठीक है, चलिए तो सबसे पहले हम समझ लेते हैं कि आखिर ग्रासलैंड्स होते कहाँ कहाँ हैं, होते क्या हैं और आखिर किन परिस्थितियों में इनका निर्माण होता है या फिर कौन सी ऐसी ज्योग्राफिकल कंडीशन होती है जहां पर हमें ग्रासलैंड्स देखने को मिलते हैं। ठीक है, तो सबसे पहली बात ये समझिएगा कि जो मरुस्थल होते हैं, ठीक है, जो मरुस्थल होते हैं, ठीक है, आपको पता होगा जो मरुस्थल होते हैं उनका विकास कहां पर होता है, जहां पर भी 25 सेंटीमीटर से कम वार्षिक वर्षा होती है एवरेज, वहां पर मरुस्थलों का या फिर डेजर्ट का निर्माण होता है। जैसे कि भारत में ही एक भारत में भी एक मरुस्थल है, थार मरुस्थल है, लद्दाख एक लेह शीत मरुस्थल है, इसके अलावा सहारा दुनिया का सबसे बड़ा गर्म मरुस्थल है। ठीक है, इस मरुस्थलों के संबंध में भी सेपरेट लेक्चर मेरा पड़ा हुआ है डिटेल में, वो आप पढ़ सकते हैं। ठीक है, तो जहां पर भी 20 सेंटीमीटर से कम प्रेसिपिटेशन होता है वहां पर मरुस्थलों का निर्माण होता है। ठीक है, इसके अलावा वनों के बारे में आप जानते होंगे, है ना, वनों में बहुत सारी कैटेगरी होती है, जैसे कि सदाबहार वन वहां पर होते हैं जहां पर 200 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा होती है। पर्णपाती वन को यदि आप देखेंगे 70 से 200 सेंटीमीटर जहां पर वार्षिक वर्षा होती है वहां पर पर्णपाती वन पाए जाते हैं। अब पर्णपाती वनों में भी आर्द्र पर्णपाती वन होते हैं और आप देखेंगे शुष्क पर्णपाती वन होते हैं। ठीक है, तो अलग अलग कैटेगरी होती है, अभी हमें वनों में नहीं जाना है। इसके अलावा शुष्क पर्णपाती वन यदि आप झाड़ियों वाले वन देखेंगे तो जहां 70 सेंटीमीटर के आसपास या फिर 50 से 70 सेंटीमीटर की रेंज में वर्षा होती है वहां पर झाड़ीदार वृक्ष देखने को मिलते हैं। ठीक है, तो वनों की और मरुस्थलों के बीच की जो कंडीशन होती है इसको ही हम क्या बोलते हैं, इसको ही हम बोलते हैं grassland या फिर घास के मैदान। कहने का तात्पर्य ये है जहां पर ना इतनी कम वर्षा हो रही है कि मरुस्थलों का निर्माण हो जाए, ना ही इतनी अधिक वर्षा हो रही है कि वनों का निर्माण हो जाए। ठीक है, तो इन दोनों का एक प्रकार से संक्रमण क्षेत्र होता है घास के मैदान। ठीक है, आपको याद रखना है। ठीक है, I think आपको समझ में आ गया होगा कि मरुस्थलों और वनों के बीच की अवस्था होती है घास के मैदान। ठीक है, अब कुछ घास के मैदानों में आपको लंबी घास देखने को मिलेगी, कुछ थोड़ी बहुत वृक्ष देखने को मिलेंगे, कुछ घास के मैदान जो होते हैं वहां पर छोटी घास देखने को मिलेगी। कई घास के मैदान ऐसे होते हैं जो कि वृक्ष विहीन होते हैं, वहां पर वृक्ष ही देखने को नहीं मिल रहा है, जैसे कि पंपाज हो गया है ना। तो अभी एक एक जो भी ग्रासलैंड्स हैं इनको हम डिटेल में डिस्कस करेंगे, ठीक है। चलिए तो टॉपिक को हम सीधे स्टार्ट करते हैं। आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा कि घास के मैदान क्या होते हैं, ठीक है। अब देखिए घास होती क्या है, थोड़ा सा इसको भी हम समझ लेते हैं। तो इसकी एक सबसे अच्छी डेफिनेशन समझने के लिए एक तो इसका पॉइंट ये है कि ऐसा पौधा जिसका जो तना होता है वो लचीला होता है, ठीक है, उसको हम घास बोल सकते हैं। और उस लचीले तने में बीच में आपको इस प्रकार से ज्वाइंट देखने को मिले, है ना, ज्वाइंट या फिर जिसको हम गांठ बोलते हैं, क्या गांठ बोलते हैं, ठीक है। तो ज्वाइंट या फिर गांठ देखने को मिले। इसके अलावा तना यदि लचीला है किसी पौधे का तो उसको हम घास के अंतर्गत रखते हैं, है ना। अब सिर्फ एक कंडीशन ये नहीं है कि तना लचीला होना चाहिए, है ना, तना हार्ड भी हो सकता है। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल जो बांस होता है, है ना, बांस का पौधा वृक्ष आपने देखा होगा, ठीक है, तो तना भी हालांकि इसका लचीला भी होता है और बीच में आपको ज्वाइंट भी देखने को मिलेंगे इस प्रकार से, ठीक है। इसके अलावा देखिए गन्ना हो गया, गन्ने को भी आप देखेंगे तो लचीला होता है और यहाँ पर ज्वाइंट देखने को मिलते हैं। गेहूं की फसलें हो गई, है ना, बहुत सारी घास आपने देखी होंगी, बीच में ज्वाइंट होते हैं, तो ये सभी भी घास के अंतर्गत आते हैं। यहाँ से कई बार एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ है कि गन्ना किसका एग्जाम्पल है, तो घास का एग्जाम्पल है। बांस का वृक्ष किसका एग्जाम्पल है, तो एक घास का एग्जाम्पल है। ये बात भी आपको याद रखनी है, ठीक है। चलिए तो कुछ इस प्रकार के देखिए घास के मैदान देखने को मिलते हैं, जैसे कि आप देख रहे हैं, ठीक है, ये सवाना घास का मैदान आपको दिखाई दे रहा होगा, यहाँ पर थोड़े बहुत वृक्ष भी आपको दिखाई दे रहे हैं और घास भी आपको दिखाई दिखाई दे रही है यहाँ पर, ठीक है। इसके अलावा एक घास का मैदान ये है जहां पर वृक्ष बिल्कुल दिखाई नहीं दे रहा है, एक का दुक्का वृक्ष यहाँ पर दिखाई दे रहा है और घास थोड़ा बड़ी दिखाई दे रही है यहाँ पर, ठीक है। मखमली, एक ये है मखमली घास। तो अलग अलग तरीके के घास के मैदान हमें देखने को मिलते हैं, ठीक है। अब एक चीज और समझ लीजिए कि यदि आप हमारी पृथ्वी को देखेंगे इस प्रकार से, ये हमारी पृथ्वी हो गई, ठीक है, ये हो गई जीरो डिग्री अक्षांश जिसको हम बोलते हैं विषुवत रेखा, ठीक है। ये हो गई साढ़े तेईस डिग्री, ये हो गया साढ़े तेईस डिग्री, ठीक है। तो इसको हम क्या बोलते हैं बच्चों, इसको हम बोलते हैं उष्ण कटिबंधीय क्षेत्र, उष्ण कटिबंधीय क्षेत्र, ये आपको पता है। साढ़े तेईस से साढ़े तेईस का जो रीजन होता है, साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश और साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश, इसके बीच के क्षेत्र को बोलते हैं ट्रॉपिकल रीजन या फिर उष्ण कटिबंधीय क्षेत्र इसको हम बोलते हैं, ठीक है। तो इन इस क्षेत्र के बीच में पृथ्वी में जो घास के मैदान होंगे उसको हम क्या बोलेंगे, उष्ण कटिबंधीय घास के मैदान। मतलब यहां पर आपको टेम्परेचर भी ज्यादा देखने को मिलेगा, ठीक है, तापमान भी ज्यादा देखने को मिलेगा और अपेक्षाकृत वर्षा भी आपको थोड़ा ज्यादा देखने को मिलेगी, ठीक है। फिर यहाँ पर साढ़े छियासठ और साढ़े तेईस के बीच में यदि आप देखेंगे इस रीजन में तो आपको शीतोष्ण कटिबंधीय घास के मैदान देखने को मिलेंगे। कौन से? शीतोष्ण कटिबंधीय घास के मैदान देखने को मिलेंगे, टेम्परेट ग्रासलैंड्स देखने को मिलेंगे, ठीक है। अब यहां पर क्या होगा, टेम्परेचर थोड़ा सा कम होगा और वर्षा भी थोड़ा हमें कम देखने को मिलेगी, ठीक है। तो एग्जाम में ऐसे भी क्वेश्चन आते हैं कि निम्न में से कौन सा उष्णकटिबंधीय घास का मैदान है, निम्न में से कौन सा शीतोष्णकटिबंधीय घास का मैदान है, ठीक है। तो ये बात आपको याद रखना है, तेईस से तेईस के बीच में मतलब कर्क रेखा और विषुवत रेखा के बीच में जो घास के मैदान देखने को मिलेंगे, जैसे कि सबसे अच्छा एग्जाम्पल है यहाँ पर अफ्रीका में सवाना, उष्णकटिबंधीय घास का मैदान है, ठीक है। यहाँ पर स्टेपीज वगैरह जो हैं, पंपाज वगैरह हैं, ये शीतोष्णकटिबंधीय घास के मैदान है, ठीक है। तो ये थोड़ा सा आपको अंतर याद रखना है, यहाँ से भी एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिलते हैं, ठीक है। अब एक एक करके जिन कंट्री में जो भी घास के मैदान है इनको हम जरा डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले हम साउथ अमेरिका चलते हैं और साउथ अमेरिका में यहाँ पर दो कंट्री आपको देखने को मिलती हैं, एक तो है वेनेजुएला और एक है कोलंबिया, ठीक है। वेनेजुएला और कोलंबिया के अंतर्गत आपको एक Grassland देखने को मिलता है लानोस। क्या नाम है? वेनेजुएला और कोलंबिया में लानोस Grassland देखने को मिलता है, ठीक है। अब विषुवत रेखा कहां से निकलती है, कर्क रेखा कहां से निकलती है, मकर रेखा कहां से निकलती है, इस पर सेपरेट लेक्चर मैंने बना रखे हैं, तो वो लेक्चर आप मेरी प्लेलिस्ट को फॉलो कर लीजिए, geography by sahu sir, वहां पर आपको ये टॉपिक्स मिल जाएंगे, है ना, तो उसको आप पढ़ लीजिए। तो देखिए यहाँ पर यदि आप बच्चों देखेंगे तो यहाँ से आपको एक रेखा निकलती हुई दिखाई देती है जिसको हम बोलते हैं विषुवत रेखा, है ना, इसी रीजन से निकलती है, हमने डिस्कस कर रखा है, ठीक है। और यहाँ से आप देखेंगे बीच से यहाँ से मकर रेखा निकलती है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं इसको आप यदि देखोगे तो ये कहां पर आ रहा है, विषुवत रेखा और मकर रेखा के बीच वाले क्षेत्र में आ रहा है, तो कैसा होगा, उष्णकटिबंधीय, है ना, उष्णकटिबंधीय। थोड़ा मैं पहले वाले मैप में आपको ले जाता हूं, इससे आपको थोड़ा सा समझ में आएंगे। यहां पर देखिए, यहां से आपको पता है इस रीजन से हमारे भारत के बीचों बीच से कौन सी रेखा गुजरती है, यहां से, यहां से एक रेखा गुजरती है जिसको हम बोलते हैं कर्क रेखा, ठीक है, साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ, ठीक है। यहां से यदि आप देखेंगे इस रीजन से, है ना, यहां पर इस रीजन से यदि आप देखोगे, थोड़ा सा गड़बड़ हो गया यहां पर, है ना, यहां से ऑस्ट्रेलिया के बिल्कुल बीचों बीच से एक रेखा निकलती है इस रीजन से, ठीक है, इसको हम बोलते हैं मकर रेखा, है ना, थोड़ा सा ऊपर नीचे हो सकता है। और यहां से एक रेखा निकलती है जिसको हम बोलते हैं विषुवत रेखा, ठीक है, कर्क रेखा, विषुवत रेखा और मकर रेखा, ठीक है। तो इस रीजन में बच्चों जो भी Grassland आपको दिखाई देंगे वो कौन से होंगे, उष्णकटिबंधीय। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल यहां पर हम पढ़ेंगे सवाना, ठीक है, यहां पर अभी हमने देखा वेनेजुएला और कोलंबिया में लानोस, है ना, यहाँ पर अभी हम सेल्वास वगैरह को भी डिस्कस करेंगे। तो ये सब किसका एग्जाम्पल है, उष्णकटिबंधीय। और जो यहाँ पर ऊपर दिखाई दे रहे हैं कर्क रेखा के ऊपर या फिर मकर रेखा के नीचे यहाँ पर पंपास वगैरह, है ना, डाउन्स वगैरह, ये कैसे होंगे, शीतोष्ण होंगे, ठीक है। तो कर्क रेखा, मकर रेखा और जो यहाँ पर विषुवत रेखा है, इसका थोड़ा सा आपको नॉलेज होना चाहिए, इस पर मैंने लेक्चर बना रखे हैं, वो लेक्चर देख लीजिए आप, ठीक है। तो ये वाला जो घास का मैदान है, ठीक है, ये कौन सा घास का मैदान हो जाएगा, ये लानोस Grassland हो जाएगा, आपको याद रखना है। कहां पर है, तो दो देशों में पड़ता है, वेनेजुएला और कोलंबिया, ठीक है, याद रखना। कैसा है, तो उष्णकटिबंधीय है, गर्म घास का मैदान है, आपको याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं ये बड़ा सा देश कौन सा है, ये बड़ा सा देश है ब्राजील, जो कि साउथ अमेरिका का सबसे बड़ा देश है। अब जल्दी से कमेंट में बता दीजिए कि विश्व में कौन सा नंबर आता है इसका अकॉर्डिंग टू एरिया, ठीक है। तो यहां पर ब्राजील जो कंट्री है बच्चों, यहां पर तीन घास के मैदान आपको याद रखने हैं। सी थ्री फॉर्मूला है, है ना, सी थ्री फॉर्मूले से तीन घास के मैदान आपको याद रखना है, सेराडो, कटिंगास और कंपास। सेराडोस, कटिंगास और कंपोज या फिर कंपास। एग्जाम में कई बार क्वेश्चन आता है कंपास घास के मैदान कहाँ पर है, ठीक है, कटिंगास कहाँ पर है, सेराडोस कहाँ पर है। मल्टीपल टाइम्स यहाँ से हमें एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिले हैं। और ये भी कैसे घास के मैदान है, तो आपको उष्णकटिबंधीय घास के मैदान ये देखने को मिलेंगे, आपको याद रखना है, ठीक है। कैसे हैं? उष्णकटिबंधीय घास के मैदान है। तो सी थ्री और यहाँ पर लानोस, लानोस कहाँ है? वेनेजुएला, कोलंबिया में है। सी थ्री, सेराडोस, कटिंगास, कंपोज ये कहाँ पर है? ब्राजील में है। आगे डिस्कस कर लेते हैं सबसे महत्वपूर्ण जहां से बहुत ज्यादा क्वेश्चन आता है, ये कौन सा कंट्री है? तो अर्जेंटीना है, है ना, अर्जेंटीना। तो अर्जेंटीना में आपको कौन सा देखने को मिलता है घास का मैदान? यहां पर यदि आप देखेंगे बच्चों तो यहां पर आपको पंपास देखने को मिलेगा। कौन सा? पंपास देखने को मिलेगा, यहां पर लिखा हुआ है। अब पंपास की बात करें तो ये कैसा घास का मैदान है? यहां से मकर रेखा निकलती है तो उसके नीचे है, तो ये शीतोष्ण घास का मैदान है। कैसा है? शीतोष्ण कटिबंधीय या फिर temperate grassland है, आपको याद रखना है। कहां पर है? अर्जेंटीना, खासतौर पर पंपास में, थोड़ा बहुत ब्राजील में भी आता है, लेकिन मुख्यतः कहां पर है ये? तो कहां पर है? अर्जेंटीना में है, आपको याद रखना है, ठीक है। कैसा है? शीतोष्ण है। अब यहां पर एक विशेषता और है, यहां पर एक घास पाई जाती है अल्फा अल्फा नाम की, ठीक है। अल्फा अल्फा नाम की एक पोषक घास यहाँ पर हमें देखने को मिलती है। पोषक घास का मतलब क्या है? इसमें काफी न्यूट्रिएंट्स होते हैं, जो कि जब जानवर, घास को क्या होता है, जानवर चढ़ते हैं, ठीक है, तो ये काफी पोषक घास होती है और जानवरों को काफी पोषण देती है, ठीक है, तो अच्छी घास मानी जाती है। और यहाँ पर आप देखेंगे कोई भी यदि grassland होंगे बच्चों तो वहां पर आप देखेंगे जो दूध इंडस्ट्री होती है, है ना, डेयरी इंडस्ट्री होती है, इसके अलावा पशुपालन होता है, ये काफी अच्छा होता है, क्योंकि पशुओं के लिए प्राकृतिक रूप से काफी चारा होता है चरने के लिए, ठीक है। तो आप किसी भी घास के मैदान में देखेंगे तो वहां पर पशुओं काफी ज्यादा देखने को मिलेंगे। मांस प्रसंस्करण मांस मांस प्रसंस्करण उद्योग जो होते हैं वो काफी डेवलप देखने को मिलते हैं, है ना। दुग्ध उद्योग जो होते हैं, डेयरी उद्योग जो होते हैं वो काफी देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो पंपास में भी आप देखेंगे पशुपालन अच्छा खासा देखने को मिलता है, ठीक है। फिर यहाँ पर एक और grassland आपको देखने को मिलता है बीच में, जिसको हम बोलते हैं ग्रान चैको। अब ये ग्रान चैको जो है ना बच्चों, ये उष्णकटिबंधीय और शीतोष्ण कटिबंधीय के बीच में पड़ने वाला एक घास का मैदान है, जिसका कुछ क्षेत्र उष्णकटिबंध में आता है और कुछ शीतोष्ण में आता है। तो ग्रान चाको को आपको याद रखना अर्जेंटीना, इसके अलावा थोड़ा बहुत ब्राजील और यहाँ पर बीच में इसका रीजन देखने को मिलता है। हालांकि उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन थोड़ा सा याद रख लेना। ज्यादा इंपॉर्टेंट कौन सा है? पंपास, बहुत क्वेश्चन आते हैं। ब्राजील के जो है खासतौर पर कंपोज से काफी क्वेश्चन आते हैं, लानोस से क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। तो ये हमने डिस्कस किए साउथ अमेरिकी कॉन्टिनेंट के grasslands, ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। आगे डिस्कस कर लेते हैं अफ्रीका के घास के मैदान। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट अफ्रीका में जो घास का मैदान है वो है सवाना, ठीक है। कैसा है? तो यहां से आपको पता है आ, विषुवत रेखा निकलती है, यहाँ से कर्क रेखा, यहाँ से विषुवत निकलती है, यहाँ से कर्क निकलती है। तो ये कैसा है? विषुवत और कर्क के बीच में मतलब गर्म है, उष्ण है, तो ट्रॉपिकल Grassland है, उष्ण कटिबंधीय घास का मैदान है। कहां पर देखने को मिलता है? तो पूरा मध्य अफ्रीका वाला जो रीजन है, सूडान वगैरह है ना, इस रीजन में देखने को मिलता है। अब यहाँ नॉर्थ में आप देखोगे, यहाँ पर क्या है? यहाँ पर है मरुस्थल, है ना, यहाँ पर क्या है? मरुस्थल देखने को मिलता है, डेजर्ट देखने को मिलता है। कौन सा? सहारा मरुस्थल, जो कि विश्व का सबसे गर्म मरुस्थल है। यहां पर आप देखेंगे उष्णकटिबंधीय वर्षा वन या फिर उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन देखने को मिलते हैं। तो ये सवाना जो घास का मैदान है बच्चों, ये उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन और जो गर्म मरुस्थल है, उष्ण मरुस्थल है सहारा, इसके बीच में ये देखने को मिलते हैं, आपको याद रखना है, ठीक है। मध्य अफ्रीका रीजन में ये देखने को मिलते हैं, खासतौर पर सूडान वगैरह वाला जो क्षेत्र है यहाँ पर ये आपको देखने को मिलेंगे। और इसको शिकारियों की भूमि के नाम से भी जाना जाता है। क्या बोला जाता है इसको? शिकारियों की भूमि, ठीक है। यहाँ पर काफी खतरनाक शेर वगैरह और जो जंगली जानवर होते हैं, शिकारी जानवर होते हैं, वो यहाँ पर देखने को मिलते हैं, आपको याद रखना है, ठीक है। अभी मैंने आपको इमेज भी इसकी दिखाई थी। अगला है इस प्रकार की इमेज देख लीजिए, ठीक है, अभी मैंने आपको दिखाई भी थी। फिर आप आएंगे यहाँ पर साउथ में या फिर अफ्रीका का जो दक्षिणी रीजन है, यहाँ पर आपको एक देश देखने को मिलेगा, दक्षिण अफ्रीका, ठीक है। तो दक्षिण अफ्रीका में आप देखेंगे आपको वेल्ड देखने को मिलेगा, वेल्ड। और ये कैसा है? तो ये है बच्चों शीतोष्ण कटिबंधीय घास का मैदान, ठीक है। यहाँ पर आपको मैरीनो ऊन वाली जो भेड़ होती है या फिर मैरीनो भेड़ जो होती है वो यहाँ पर आपको देखने को मिलती है। ये बात आपको याद रखना है। कौन सी भेड़ है? मैरीनो, है ना, मैरीनो भेड़ों के लिए ये जाना जाता है। अभी हम एक और पढ़ेंगे डाउन्स ऑस्ट्रेलिया में, वहां पर भी मैरीनो भेड़ हमें देखने को मिलेगी। और जो मैरीनो भेड़ होती है ये किस लिए जानी जाती है? तो काफी अच्छी क्वालिटी का ऊन, मैरीनो ऊन होता है, वो ये भेड़ देती हैं। तो ये बात आपको याद रखना, ठीक है। तो वेल्ड कैसा हो गया? शीतोष्ण कटिबंधीय हो गया। ये कैसा हो गया? उष्ण कटिबंधीय हो गया, ठीक है। तो ये थोड़ा सा अंतर आपको याद रखना है। नेक्स्ट चलते हैं यहाँ पर, ये नॉर्थ अमेरिकी कॉन्टिनेंट है, तो यहाँ पर बहुत ही प्रसिद्ध घास का मैदान है जिसको हम बोलते हैं प्रेयरी, है ना, क्या बोलते हैं? प्रेयरी Grassland. ये कहां पर है? ये यूएसए, ये कनाडा और यूएसए के मतलब दोनों देशों में पड़ता है, नॉर्थ अमेरिकी कॉन्टिनेंट में, आपको याद रखना है, ठीक है। अब इस Grassland की बात करेंगे बच्चों तो बहुत ही महत्वपूर्ण Grassland है और काफी यहां से एग्जाम में हमें क्वेश्चन भी देखने को मिलते हैं। कैसा है? तो शीतोष्ण कटिबंधीय है या फिर कैसा है? टेम्परेट है, आपको याद रखना है। अब यहां पर आप देखेंगे तो मक्का हो गया, ठीक है, गेहूं हो गया, सोयाबीन हो गया, ठीक है, ये सभी फसलें काफी मात्रा में यहाँ पर ली जाती हैं, ठीक है। तो काफी अच्छा एग्रीकल्चर है यहाँ पर, कृषि है। साथ ही साथ यहाँ पर आप देखेंगे पशुपालन है, ठीक है, यहाँ पर आप देखेंगे मांस प्रसंस्करण उद्योग जो होता है, मांस प्रसंस्करण उद्योग, इनका भी काफी अच्छा विकास हुआ है, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट आपको याद रखना है, काफी महत्वपूर्ण ये क्या है, grassland है जो कि यूएसए और कनाडा में हमें देखने को मिलता है पेरी, ठीक है, काफी महत्वपूर्ण है, यहाँ से काफी क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिलते हैं। अगला आप देखेंगे तो आपको हंगरी में देखने को मिलेगा पुस्टाज, है ना, स्टेपी घास के मैदान है, यूरेशिया और यूरोप में फैले हुए हैं, तो उसका ही एक पार्ट पुस्टाज है जो कि हंगरी में हमें देखने को मिलता है। और कैसा है, शीतोष्ण कटिबंधीय घास का मैदान है, याद रखना, ठीक है। कहाँ, हंगरी में पुस्टाज शीतोष्ण कटिबंधीय है, बस इतना पॉइंट आप याद कर लीजिए। आगे देख लेते हैं, ये पूरा साइबेरिया वाला रीजन है, मतलब ये पूरा आप देखेंगे एशिया और यूरोप में फैले हुए हैं, इसको हम बोलते हैं स्टेपीज। क्या बोलते हैं, स्टेपीज grassland, जो कि रूस, यूक्रेन, कजाकिस्तान, थोड़ा बहुत रशिया वगैरह, रूस वगैरह में फैले हुए हैं, इसको हम बोलते हैं स्टेपीज। कैसे हैं, शीतोष्ण कटिबंधीय हैं, है ना, शीतोष्ण कटिबंधीय। यहां पर आप देखेंगे खासतौर पर यूक्रेन जो है, है ना, यूक्रेन अभी काफी ज्यादा सुर्खियों में था, तो यूक्रेन ने क्या किया है कि जो ये grassland यहां पर देखने को मिलते हैं स्टेपीज, है ना, तो यहां पर यूक्रेन ने जो ये घास के मैदान वाली भूमि है इसको एग्रीकल्चर जो लैंड होता है उसमें कन्वर्ट कर लिया और काफी ज्यादा यहाँ पर गेहूं की खेती होती है, है ना, इन्हीं की घास के मैदानों में यूक्रेन काफी बड़ी मात्रा में गेहूं का प्रोडक्शन करता है, गेहूं की खेती करता है, आपको याद रखना है, ठीक है। इसी कारण से इसको रोटी की डलिया भी कहा जाता है, गेहूं, है ना, रोटी की डलिया। एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ है, पहले आता था काफी कि विश्व में गेहूं की डलिया किसको कहा जाता है, तो यूक्रेन को कहा जाता है। क्यों कहा जाता है, क्योंकि इसी स्टेपीज में इन्होंने इसको एग्रीकल्चर लैंड में कन्वर्ट कर लिया और काफी बड़ी मात्रा में यहाँ पर गेहूं का प्रोडक्शन हमें देखने को मिलता है, ठीक है। तो याद रखना स्टेपीज कहाँ देखने को मिलता है, यहाँ आप देखेंगे यूरोप और एशिया वाले रीजन में, जो खासतौर पर यूरोप है, रूस है और कजाकिस्तान है, इन देशों में देखने को मिलता है, ठीक है। तो ये भी कैसा हो जाएगा, शीतोष्ण कटिबंधीय घास का मैदान हो जाएगा, आपको याद रखना है, ठीक है। आगे चलते हैं ऑस्ट्रेलिया। तो ऑस्ट्रेलिया में आपको देखने को मिलेगा डाउन्स, डाउन्स ऑस्ट्रेलिया में देखने को मिलता है और ये खास प्रकार की यहाँ पर आप देखेंगे भेड़ें देखने को मिलेगी, जिसको हम मैरीनो भेड़ें बोलते हैं। कौन सी भेड़ें, मैरीनो, मैरीनो भेड़ें यहाँ पर हमें देखने को मिलती हैं, आपको याद रखना है। ये जो मैरीनो ऊन होता है, जो मैरीनो भेड़ों से निकलता है, ये काफी उच्च गुणवत्ता का होता है, अच्छी क्वालिटी का होता है और काफी मोटी कीमत इसको मतलब बाजार में जो ये बेचा जाता है, काफी अच्छी कीमत में बेचा जाता है, ठीक है। और जो ऑस्ट्रेलिया है ये मैरीनो ऊन के प्रोडक्शन में फर्स्ट नंबर पर आता है, ये बात भी आपको याद रखना है, ठीक है। तो ये डाउन्स हमने पढ़ लिया ऑस्ट्रेलिया में। तो ये जितने भी कॉन्टिनेंट में महत्वपूर्ण grasslands हैं ये मैंने आपको डिस्कस करा दिए हैं, ठीक है। आई थिंक आपको सारी चीजें यहाँ पर क्लियर हो गई होंगी, ठीक है। इस पर और डिटेल में वीडियो मैंने ऑलरेडी बना रखा है, तो वो आप देख सकते हैं। अभी मैंने रिवीजन के हिसाब से वीडियो प्लान किया है, तो मैंने फटाफट आपको कवर करा दिया है ना। अब कुछ हम एमसीक्यूज यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं, उससे पहले कुछ फैक्ट यहाँ पर लिखे हुए हैं, इनको पढ़ लेते हैं। विश्व में कितने प्रतिशत घास के मैदान है, तो लगभग चालीस परसेंट क्षेत्रफल पर आप हमें घास के मैदान देखने को मिलते हैं। शीतोष्ण घास स्थल की सबसे महत्वपूर्ण फसल कौन सी है? तो जो शीतोष्ण कटिबंधीय घास के मैदान होते हैं, जैसे कि हमने प्रेयरी देखा था, है ना, प्रेयरी यूएसए और कनाडा के अंतर्गत यहाँ पर गेहूं, मक्का और सोयाबीन जैसी फसलें ली जाती हैं और गेहूं सबसे अच्छी फसल है इन, इन रीजन में, ठीक है। दक्षिण अमेरिका का वृक्ष रहित घास का मैदान कौन सा है? पंपास, मैंने आपको बताया था जो पंपास अर्जेंटीना में शीतोष्ण कटिबंधीय घास के मैदान है। यहाँ पर यदि आप देखेंगे तो वृक्ष देखने को नहीं मिलेंगे, है ना। कुछ घास के मैदानों में वृक्ष देखने को मिलते हैं, कुछ में नहीं देखने को मिलते, ठीक है। ये बात आपको याद रखना है। प्रेरी को विश्व का धान्यागार क्यों कहा जाता है? गेहूं के उत्पादन के लिए, ठीक है। प्रेरी जो यूएसए में है, यहाँ पर गेहूं का अच्छा प्रोडक्शन होता है, इस कारण से इसको गेहूं क्या बोला जाता है? विश्व का धान्यागार बोला जाता है, ठीक है। अगला है भारत में कौन, भारत में भी क्या कोई घास के मैदान पाए जाते हैं? तो हमने ज्योग्राफी में कई बार पढ़ा है, बुग्याल, पयाल, है ना। उत्तराखंड रीजन में आपको नर्म कोमल घास के मैदान देखने को मिलेंगे। मर्ग हो गए, ठीक है, ये आपको जम्मू कश्मीर रीजन में देखने को मिलेंगे। तो भारत में भी आपको घास के मैदान देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो ये grassland का जो टॉपिक है ये हमने थोड़ा रिवाइज किया है, इसको पढ़ा है, आई थिंक आपको समझ में आया होगा, ठीक है। चलिए पहला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, इसके आपको आंसर देना है किस टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिलते हैं। सवाना का सर्वाधिक विस्तार हमें कहाँ देखने को मिलता है? सवाना grassland जो होते हैं ये हमें कहाँ देखने को मिलते हैं? तो अफ्रीका में देखने को मिलते हैं। ये उष्णकटिबंधीय घास के मैदान है और जंगली जानवरों के लिए, खतरनाक जानवरों के लिए ये जाना जाता है, ठीक है। अगला है दक्षिण अमेरिकी का, दक्षिण अमेरिका का चौड़ा वृक्ष रहित घास का मैदान। रहित का मतलब है बिना, मतलब बिना पौधों वाला, बिना वृक्ष वाला घास का मैदान। बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों पंपास, है ना। पंपास से बहुत क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं। कहाँ है? अर्जेंटीना में है। कहाँ है? अर्जेंटीना में है, ठीक है। कैसा है? तो शीतोष्ण है। कैसा है? शीतोष्ण है, ठीक है। कौन सी घास पाई जाती है? अल्फा अल्फा घास पाई जाती है, जो कि काफी पोषक घास होती है। निम्न में से कौन शीतोष्ण घास का मैदान नहीं है? निम्न में से कौन सा शीतोष्ण घास का मैदान नहीं है? चलिए देखते हैं। पंपास तो शीतोष्ण है, आपको पता है, है ना। वेल्ड जो है ये भी शीतोष्ण है, डाउन्स जो है ये भी शीतोष्ण है, जो सवाना है ये गर्म है, ये उष्ण है, तो डी आंसर इसका हो जाएगा। क्या सवाना कैसा है? गर्म है, हमने देखा था मध्य अफ्रीका के अंतर्गत ये आता है। अगला क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं, निम्न में से किस एक देश में पंपास घास के मैदान देखने को मिलते हैं, है ना। पंपास, पंपास से बहुत क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं बच्चों। अर्जेंटीना के अंतर्गत हमें शीतोष्ण कटिबंधीय घास का मैदान देखने को मिलता है, जिसको हम पंपास बोलते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी एक सही सुमेलित नहीं है? ठीक है, कुछ घास के मैदान दिए हैं, कुछ कॉन्टिनेंट दिए हैं, तो इसका क्या आंसर हो जाएगा? तो प्रेरी नॉर्थ अमेरिका बिल्कुल सही है, पंपास दक्षिण अमेरिका बिल्कुल सही है, स्टेपीज यूरोप बिल्कुल सही है, वेल्ड ऑस्ट्रेलिया। वेल्ड जो है ये आपको अफ्रीका कॉन्टिनेंट में देखने को मिलेंगे, है ना। डाउन्स आपको ऑस्ट्रेलिया में देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सही है?
मैच करना है आपको, कौन सा जोड़ा यहाँ पर सही है, ठीक है। केन्या कैंपोस गलत हो जाएगा, अर्जेंटीना पंपास यही वाला राइट हो जाएगा, वेनेजुएला सवाना ये अफ्रीका में देखने को मिलता है, और निकोशिया ये भी आपको यहाँ पर देखने को नहीं मिलता है, ठीक है। तो बी आंसर इसका सही हो जाएगा। इस प्रकार के क्वेश्चन एग्जाम में आएंगे आपके। अगला है, निम्न में से कौन से शीतोष्ण घास के मैदान यूरेशिया में पाए जाते हैं, यूरोप और एशिया में पाए जाते हैं? तो स्टेपीज कजाकिस्तान हो गया, यूक्रेन हो गया, रूस हो गया, इस रीजन में आपको स्टेपीज Grassland देखने को मिलते हैं, आपको याद रखना है। डाउन्स ऑस्ट्रेलिया में, वेल्ड अफ्रीका में, प्रेरी कहाँ देखने को मिलते हैं? यूएसए और कनाडा में हमें देखने को मिलते हैं, ठीक है। अगला है, निम्न में से निम्नलिखित प्राकृतिक प्रदेशों में से किसे बड़े शिकारों की भूमि कहा जाता है, जहां पर बड़े बड़े शिकारी हमें देखने को मिलते हैं, तो कौन सा वो क्षेत्र है, ठीक है। तो उष्णकटिबंधीय सवाना प्रदेश जो है या फिर सवाना Grassland जो है, यहाँ पर आपको है ना एशियाई लॉयन, अफ्रीकी लॉयन देखने को मिलेंगे, चीते देखने को मिलेंगे, इस प्रकार के बड़े बड़े शिकारी जानवर देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो ये कुछ आठ क्वेश्चन भी मैंने आपको डिस्कस कराए हुए कराए हैं, है ना। तो जो ये टॉपिक है बच्चों, आने वाले जो अब आपके एग्जाम है, चाहे वो रेलवे की बात करें या एसएससी की बात करें, काफी क्वेश्चन यहाँ से आए थे, तो मैंने रिवीजन के तौर पर आपको थोड़ा सा डिस्कस करा दिया। इसके अलावा और डिटेल में आपको पढ़ना है तो इस पर ऑलरेडी सेम लेक्चर मैंने कवर कर रखा है, तो मेरी प्लेलिस्ट में जाकर के वो डिटेल में आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। यदि मुझसे आप डिटेल में पढ़ना चाहते हैं तो हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए, लॉग इन कर लीजिए, यहाँ पर आप मुझसे डिटेल में लाइव और रिकॉर्डेड बैच के थ्रू Geography पढ़ सकते हैं। तो फिलहाल आज के वीडियो लेक्चर में इतना ही। वीडियो लेक्चर कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। मिलेंगे अगले बेहतर लेक्चर में, तब तक अपना ख्याल रखिए और पढ़ते रहिए। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।